परिचय अभिलक्षणों के विशय में पढ़ा था हाँ, अब हम प्लैटी हेलमिन्थीज एसकलेमिन्थीज अनलिडा आर्थरोपोडा मोलस्का तथा एकाइनो डर्मेटा के अभिलक्षणों के विशय में चर्चा करेंगे तो आप शुरू करें उद्देशे इस पार्ट के अन्त में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे प्लैटी हेलमिन्थीज एसकल मिन्थीज अनलिडा और्थरोपोडा मोलस्का तथा एकाइनो डर्मेटा के अभिलक्षणों को समझना प्लैटी हेलमिन्थीज प्लेटी हेलमिथीज प्राणी प्रिष्टा धर रूप से चप्टे होते हैं। इसलिए इन्हें समानिता चप्टे क्रिमी कहा जाता है। पर जीवी प्राणी में अंकुष तथा चूशक पाई जाते हैं। विशेश ज्वाला कोशिकाएं परासरण नियंतरण तथा उत्सरजन में सहेता करती हैं। नर्मादा अलग नहीं होते हैं। निशेचन आंतरिक होता है तथा परिवर्धन में बहुत सी लार्वा अवस्था पाई जाती हैं। कुछ सदस्यों जैसे की प्लैनेरिया में पुनरुद भवन की असीम क्षमता होती है। उधारण टीनिया यानी फीता क्रिमी, फैसियोला यानी पॉन क्रिमी। एसकेल मिथीज का शरीर अनुप्रस्त काट में गोला कार होता है। अता इन्हें गोल क्रिमी कहते हैं। ये मुक्त जीवी, जलिये, अथवा, स्थलिये तथा पौधे एवं प्राणियों में परजीवी भी होते हैं। ये दुईपाश्व सम्मिती, त्रीकोरगी तथा दंत्र सतर का है। उचसरजन नाल शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को उचसरजन रंध्र के द्वारा बाहर निकालती है। नर तथा मादा एक लिंगाश रई होते हैं। अर्थाद एक ही होते हैं। प्राया मादा नर से बड़ा होती है। उधसर रिस यानी गोल क्रिमी पुचेरिया, फाइलेरिया क्रिमे, एंसाइलोस्टोमा यानि अंकुष्क्रिमे, एनलीडा, एनलीडा जलिये यानि लवणिये तथा अलवणिये जल अथवा स्थलिये, स्वतंत्र रूप से रहने वाले जीव तथा कभी-कभी परजीवी होते हैं. ये अंग तंत्र स्तर के संगठन को प्रदशित करते हैं, तथा इन में दुई-पाश्व संभिती होती हैं. एनलीडा त्रिकोर की क्रमिक, पुंद्रावृत्ती, विखंडित, खंडित तथा गुईये प्रानी होते हैं. इनकी शरीर सतह, स्पष्टता, खंड अथवा, विखं होता है. इसलिए संग को एनलीडा कहते हैं. इन में अनुदैर्थ तथा वृत्ताकार दोनों प्रकार की पेशियां पाई जाती हैं, जो चलने में सहायता करती हैं. एक बंद परी संचरन तंत्र उपस्तित होता है. नैफ्री डिया परासरन नियमन तथा उच्छन में सहायता करता है. तंत्रिका तंत्र में एक जोड़ी गुच्छिकाएं यानि एक वचन गेंगली लियोन होती हैं, जो पाश्वत तंत्रिकाओं द्वारा दोहरी अधर तंत्रिका रज्चू से जोड़ी होती हैं. नैरिस नैरिस एक जलिये एक लिंगा श्रई होती हैं, लेकिन प्राणी जगत में 75 प्रतिशत तक और्थो पोड़ा होते हैं, अर्थो यानि जॉइंट, पोड़ा यानि एपेंडेस. और्थो पोड़ा में सबसे बड़ा समुह कीट होते हैं, ये एक मात्र आग कशेरू की होते हैं, जो उड़ सकते हैं, इनमें अंग तंत्रिस्तर का शरीर संगठन होता है, ये दुईपाश्व सम्मिती, त्रिकोरिक, विखंडित तथा प्रगोही प्राणी हैं, शरीर में सिर् अख्ष तथा उदर होते हैं, और्थो पोड़ा में काड़ा बाहिशरीर, खंडिकृत शरीर तथा संधी युक्त पाउं होते हैं, श्वसन अंग कलूम, पुस्त कलूम, पुस्त फुपुस अथ्वा श्वसानी काउं के द्वारा होता है, परिर संचरन तंत्र खुला होता ह संवेदियंग जैसे श्रिंग काई, नेत्र समान तथा संयुक्त, संतुलन पुटी, स्टेटोसिस्ट उपस्तित होते हैं, उस सर्जन मैल पीगी नलिका के द्वारा होता है, ये अधिकांश एका लिंगी श्रय होते हैं, निशेचन आंतरिक होता है, ये अधिकांश दा प्रत्यक्ष हो सकता है, मकडों में संधी युक्त पाउं यानि आठ पाउं, जबडे तथा पंक होते हैं, सेंटीपीट अपनी बहुत सी टांगों का प्रियोग शत्रूँआं से भागने में करता है, सहसरपाद किसी भी खत्रे को भाव कर अपने शरीर को मोड लेते हैं, आ रेशम कीट, लेसिफर यानि लाख कीट, रोगवाह कीट, एनाफ फिलीस, क्यूलेक्स तथा एडीस यानि मच्छर, यूथपीडक तिढधी यानि लोकस्टा, जीवित जीवाश्म लिमुलस यानि किंग क्रैब आदी, उधरन बीटल, सहस्त्रपाद, सेंटिपीड, मकडा, क्रैब, मुलस का, मुलस का दूसरा सबसे बड़ा प्राणी संग है, मुलस का स्थलिये अध्वाजलिये, यानि लवणियें एवं अलवणियें तथा अंग तंत्रिस्तर के संगठन वाले होते हैं, ये दूई पाश्व सम्मिती, त्रीकोर की तथा प्रागुई प्राणी है इनका शरीर कोमल, परंतु कठोर, केल्शियम के कवच से ढखा रहता है, तथा अखंडित होता है, जिसमें सिर, पेशिये पाद, तथा एक अंतरंग ककुद होता है, केवल कुछी में कवच नहीं होते हैं, स्कुइट तथा आक्टोपस भी मुलस का होते हैं, कड़े कवच छ ककुद के ऊपर प्रवार बनाती है, ककुद तथा प्रवार के बीच के स्थान को प्रवार गोहा कहते हैं, जिसमें पंक के समान क्लों पाई जाते हैं, इनके शुरसन तथा उस सर्जन कारे करते हैं, सिर पर समवेदी स्परशक होते हैं, मुख में भोजन के लिए रेती के समान खिसने का अंग होता है, इसे रेती जिफा यानि रेडुला कहते हैं, उधारन स्नेल तथा सीस क्लैप, ऑक्टोपस तथा सी स्लग. एकाइनो डमिटा में केल्शियम युक्त अंता कंकाल पाया जाता है, इसलिए इनका नाम एकाइनो डमिटा यानि शूल युक्त शरीर है. सभी एकाइनो डमिटा समुद्रवासी होते हैं, तथा इन में अंग तंत्रिस्तर का संगठन होता है. वायस्क एकाइनो डम अरिये रूप से सम्मिती होते हैं, जबकि लार्वा दूई पाश्व रूप से सम्मिती होते हैं. इनका सम्मंद आकशे रूपियों के एक समुसे है, जिसमें ट्यूब नुमा छोटे पाउं होते हैं और शरीरिक अंग केंद्रिये हिस्से के इर्द गिर्दे स्थित होते हैं. एक सितारा मचली की पांच भुजाएं होती हैं, तथा सिर नहीं होता है. सितारा मचली का कड़ा, कांटेदार, कवच, प्राणियों की रक्षा करता है. समुदरी अर्चिन भी समान समुह का हिस्सा है, इसका शरीर शूलों से ढखा होता है. पांचन तंत्र पूर्ण होता है, तथा समानिता, मुख, निचले अर्थात, अधर तल पर, एवं मलद्वार, प्रिष्ट तल पर होता है. जल समवहन तंत्र इस संग की विशिष्टता है, जो चलन यानि गमन, तथा भूजन पकड़ने में, तथा श्वसन में सहायक है. लेंगिक जनन पाया जाता है, निशेचन समानिता बाहे होता है, परिवर्धन अप्रत्यक्ष एवं मुख्द प्लावी लार्वा अवस्था द्वारा होता है. उधारन एस्टेरियस यानि तारामीन, एकाइनस यानि समुद्री अर्चिन, एंटिटोन यानि समुद्री लिली, कुकुमेरिया यानि समुद्री करकटी, तथा ओफियूरा यानि भंगुर तारा. क्या आप जानते हैं? प्लेटी हलमिथीज में चप्टा शरीर होता है, तथा ये दूइकोरिक सम्मिती का प्रदर्शन करते हैं. एसकेलमिथीज कूट प्रागु होते हैं, तथा इन में परजीवी और गैर परजीवी गोल्ड क्रिमी होते हैं. एनिलिडा दुई कोरिक सम्मिती होते हैं तथा बंद परी संचन और तंत्र होता है केंचुए, नेरीज, हिरूद दीनेरिया, सी माउस तथा लीच एनिलिडा होते हैं केंचुए में विखंडित खंडी भवन पाया जाता है इनके शरीर में नलिका योजना के भीतर नलिका पाय जाती है और्थोपोड़ा प्राणी जगत का सबसे बड़ा संग है जिसमें विखंडित खंडी भवन, कंकाल तथा संधी युक्त प्राणी पाय जाते हैं और्टो पोड़ा संग में कीटों की सरवाधिक प्रजातियां होती हैं, मक्खी, मच्छर तथा तिलचटे कीट वर्ग में आते हैं। तथा काला जार आदी इन कीटों की वजह से ही होते हैं। एकाइनो डर्म की पहली तवचा होती है तथा समुद्री होते हैं। जल्समवहन तंत्र इस संग की विशिष्टता है। एकाइनो डर्मिटा में अखंडित प्रागोहा, व्यसको में अरिय सम्मिती तथा लार्वा में दुईकारिक सम्मिती होती है। इन में मौकिक तथा अपमुक सतह होती है।